upsssc pet 2023 का notification release हो गया है। सो upsssc pet जो एग्जामिनेशन है ये आप सभी को बहुत ही ज़रूरी है देना और देना भी चाहिए। Tenth, twelfth, graduation, minimum qualification आपकी टेंथ होना चाहिए एंड हर क्वालिफिकेशन आपकी कितनी भी हो आप अप्लाई इसमें कर सकते हैं, आवेदन आप इसमें कर सकते हैं। इसके फॉर्म जो है वो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए, आज से ही ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट है। आप upsssc की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, वहां से आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए लिंक मिल जाएगा। मैं लास्ट में आपको वेबसाइट पर ले चलूंगी और वहां पर आपको शो करूंगी। एग्जाम आपका कम हो, कब होगा ये, वैसे मैं कहना चाहूँगी कि upsssc pet जो एग्जामिनेशन है आप सभी को वैसे इसके बारे में जानकारी होगी, लेकिन फिर भी मैं एक बार बताना चाहूँगी ये एक तरह से प्री एग्जामिनेशन है एंड ये आप सभी कैंडिडेट के लिए बहुत ही ज़रूरी है जो भी group c की पोस्ट पर भर्ती चाहते हैं यूपी में। group c की पोस्ट पर जो भी कैंडिडेट यहाँ पर भर्ती चाहते हैं उन सभी के लिए upsssc के द्वारा जो पीटी, pet examination conduct कराया जाता है ये बहुत ज़रूरी है। सो आप ज़रूर से इसके लिए सभी कैंडिडेट अप्लाई किए, क्योंकि हम जानते हैं group c ही एक ऐसी पोस्ट है, group c की पोस्ट एक ऐसी है जहां पर सबसे ज़्यादा वैकेंसीज निकलती हैं। Group A, group B, group C, okay and group D, लेकिन सबसे ज़्यादा जो हमने देखा है, सबसे ज़्यादा वैकेंसीज जिस ग्रुप में आती है वो है group c की पोस्ट पर। तो यूपी में गवर्नमेंट की जो भी अलग अलग डिपार्टमेंट्स में group c की पोस्ट रहेंगी उनके लिए pet examination मस्ट है। पीईटी अगर आपने नहीं दिया होगा तो फिर आप उन पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। ओके, सो मैं आगे आपको video में सारी इंफॉर्मेशन देने वाली हूँ इस notification से रिलेटेड। जिन्होंने पहले 2022, ये 21 के बाद से वैलिड हुआ है, तो 22 का जो जिन्होंने दिया हुआ है वो इसके लिए फिर से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं या नहीं, या जिन्होंने 2022 दिया है उनको ये करना चाहिए या नहीं, करना होगा या नहीं, ओके एंड 2023 की वैलिडिटी क्या रहेगी, ये सब कुछ मैं आपको इस video में बताऊंगी एंड इंपॉर्टेंट डेट कौन कौन सी हैं। सो video में बने रहिएगा अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं। वैसे आप जरूर इसमें अप्लाई जरूर कीजिएगा, ये बहुत ज़रूरी है आप सभी कैंडिडेट के लिए, वैकेंसी का जो भी govt jobs सर्च कर रहे हैं यूपी स्टेट में। सो video अगर आपको अच्छा लगे तो video को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं आस्था, वेलकम करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification। तो यहाँ पर अभी आप देख रहे हैं ये notification उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन या आयोग लखनऊ, ओके एंड यहाँ पर आप देखेंगे ये एक तरह से प्री एग्जामिनेशन होता है, एलिजिबिलिटी टेस्ट है ये। एंड इसमें जो एप्लीकेशन स्टार्ट हुए हैं वो 1 अगस्त से एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं एंड जो notification है वो भी फर्स्ट ऑफ august 2023 को ही वेबसाइट पर पब्लिश किया गया है एंड ऑनलाइन एप्लीकेशन भी इसके फर्स्ट अगस्त से स्टार्ट हो गए।
अप्लाई करने की जो लास्ट डेट रहेगी वो यहाँ पर रहेगी 30 अगस्त 2023। पूरा एक महीने का टाइम आपको यहाँ पर दिया जा रहा है, वन मंथ आपके पास है अप्लाई करने के लिए। फर्स्ट अगस्त से थर्टी अगस्त 2023 तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। शुल्क समायोजन एवं आवेदन में संशोधन की तिथि यानी करेक्शन, ये आप 6 सितंबर 2023 को अगर आपके फॉर्म फिलअप में कोई मिस्टेक हो जाती है, आप करेक्शन करना चाहते हैं तो 6 सितंबर 2023 को आप इसमें करेक्शन कर सकेंगे। अब यहाँ पर कुछ बताए गए हैं, ये जो पीईटी एग्जामिनेशन है इसके बारे में बताया गया है, ये कब से लागू हुआ है, ये 2021 के बाद से जो भी पोस्ट रहेंगी उन सभी के लिए ये कंपलसरी कर दिया गया है। सो अब आपके लिए ये एग्जाम देना बहुत जरूरी है, सभी कैंडिडेट जरूर ये एग्जाम दें। इसके स्कोर कार्ड जो आपको मिलता है उसी के बेस पर आप आगे की जो वैकेंसीज आएंगी group c की उनके लिए आप एलिजिबल रहेंगे। अगर आपके पास ये पीईटी का स्कोर कार्ड नहीं होगा तो फिर आप आगे किसी भी पोस्ट के लिए group c की जो पोस्ट है वहां पर आप अप्लाई नहीं कर सकेंगे। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए एलिजिबिलिटी, तो यहाँ पर पहले तो ऑनलाइन आवेदन आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट ये दी गई है, इस ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना है, अप्लाई आप कर सकेंगे। एंड इसमें ये जो है सिलेक्शन प्रोसीजर, जो group c की पोस्ट है इसमें दो, अ, स्टेजेस पर सिलेक्शन प्रोसीजर कर दिया गया है, जिसमें पहला ये प्री एग्जाम होगा, नेक्स्ट जब डिपार्टमेंट की तरफ से वैकेंसीज आएंगी तो आपको वहां पर मेंस एग्जाम देना होगा, ठीक है। एंड इसकी जो वैलिडिटी है ये वन ईयर तक रहती है, ये वन ईयर एक साल तक ये जो आप पीईटी एग्जाम देते हैं हर साल ये यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से notification रिलीज किया जाएगा और आप जब ये एग्जाम देंगे तो, अ, ये जो स्कोर कार्ड है आपका, जो वैलिडिटी है स्कोर कार्ड की, ये एक साल तक वैलिड रहेगा। जैसे जो 2022 का जो लिया था उसका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर पच्चीस एक, पच्चीस एक यहाँ पर आप देख रहे हैं पच्चीस एक दो हज़ार तेईस को इसका जो रिजल्ट है वो घोषित किया गया था और उसकी वैलिडिटी एक साल तक के लिए थी। अब जो 2022 में यानी जिन्होंने पहले वाला जो पीईटी एग्जाम है वो दे दिया हुआ है और वो अब यहाँ पर फिर से देना चाहते हैं या नहीं, ये आप पर डिपेंड करता है। वैसे आपको देना चाहिए, अगर आप देना चाहते हैं तो बिल्कुल दे सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ देख रहे हैं जो आपने पहले एग्जाम दिया था उसकी वैलिडिटी 24 जनवरी 2024 है। 24 जनवरी 2024 के बाद जब अगर कोई भी वैकेंसी आती है तो वहां पर ये जो नोटिस है 2023 का, इसके स्कोर कार्ड पर भर्ती की जाएगी, क्योंकि आपका जो स्कोर कार्ड है वो वहां पर, अ, एक्सपायर हो जाएगा, वैलिडिटी आपकी खत्म हो जाएगी। तो 24 जनवरी के बाद आपको फिर से स्कोर कार्ड की रिक्वायरमेंट रहेगी, तो आप ये एग्जाम दे सकते हैं। ये एग्जाम आपका अगले एक साल के लिए वैलिड हो जाएगा। तो जिन्होंने पहले दिया हुआ है वो भी इसको दे सकते हैं और उसी रजिस्ट्रेशन के थ्रू जो आपने पहले फिल किया होगा आप उस नंबर को जब आप एंटर करेंगे तो वहाँ पर आपका ऑटोमेटिक पूरा जो डेटा है जो भी आपने फिलअप किया है ऑटोमेटिकली वो वहाँ से ले लेगा। तो जो पहले दे चुके हैं वो अगर देना चाहते हैं तो वो भी यहाँ पर दे दे सकते हैं और देना भी चाहिए, क्योंकि 24 जनवरी के बाद आपकी वैलिडिटी खत्म हो जाएगी स्कोर कार्ड की, उसके बाद फिर आप आगे की वैकेंसी के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो ऐसे में आपको ये वाला एग्जाम भी देना चाहिए जिससे आपका नेक्स्ट वन ईयर के लिए आप फिर से वैलिड हो जाएं। अब आपको ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है वो यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप बताया गया है। सबसे पहले यहाँ पर दिया गया है कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है, तो आप सबसे पहले वेबसाइट पर जाएंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे। अगर आप 2022 वाले में रजिस्टर्ड हैं तो आप उसी रजिस्टर नंबर को एंटर करेंगे तो आपका पूरा डेटा जो भी है सब वहां से आपका ऑटोमेटिकली ले लिया जाएगा। उसके बाद फोटो सिग्नेचर, अगर आप न्यू हैं तो न्यू पर जाएंगे, मैं अभी आपको वेबसाइट पर बता दूंगी। न्यू है तो न्यू पर जाएंगे। उसके बाद आपको filling remaining part of form, form में कुछ आपकी फॉर्मेलिटीज रहेंगी जो आपको फिल करनी होगी, फी पेमेंट करना होगा and print application form, application form का प्रिंट आउट भी आपको लेकर रखना है, आप उसको जरूर से लेकर रख लीजिएगा। अब यहाँ पर आपको जो फीस है वो पे करनी होगी, तो कैटेगरीज वाइज आप फीस देख लीजिए। अनारक्षित सामान्य के लिए एक सौ पिचासी है, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ पिचासी है, अनुसूचित जाति जनजाति 95, 95, पंचानवे है एंड पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 25 रहेगी। ठीक है, सो ये फीस है जो आपको फॉर्म फिलअप के टाइम पर फिल करनी होगी एंड फॉर्म का प्रिंट आउट लेना मत भूलेगा, उसको जरूर आप लेके रख लीजिएगा। अब देखेंगे यहाँ पर शैक्षणिक अर्हता यानी इसेंशियल क्वालिफिकेशन क्या रहेगी। तो pet 2023 में यहाँ दिया गया है हाई स्कूल या इसके इक्विवेलेंट अथवा उससे उच्च शैक्षिक अर्हता धारित करने वाले कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, यानी मिनिमम आपका 10th पास होना चाहिए, उसके बाद आप ट्वेल्थ हैं, ग्रेजुएट हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो वैकेंसीज आएंगी group c की पोस्ट रहेंगी। अब group c की पोस्ट के लिए कुछ पोस्ट होती हैं जहाँ पर 10th पास भी एलिजिबल होते हैं, कुछ पोस्ट के लिए ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएट कैंडिडेट भी एलिजिबल होते हैं। तो ऐसे में मिनिमम क्वालिफिकेशन 10th हो, उसके बाद आप ट्वेल्थ, ग्रेजुएट, पीजी जो भी हो आप करना चाहते हैं कर सकते हैं, क्योंकि आपके पोस्ट, आप group c की पोस्ट जॉब पर अगर जाना चाहते हैं, ज्वाइनिंग लेना चाहते हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट देखेंगे तो यहाँ पर मिनिमम 18 होनी चाहिए और मैक्सिमम यहाँ पर 21, 18 21, सॉरी ये 18 और 21 मिनिमम रखी गई है। ये भिन्न भिन्न क्योंकि जो डिपार्टमेंट रहेंगे उस पर डिपेंड यहाँ पर रहता है, क्योंकि कुछ जो आगे जो आपकी भर्तियां रहेंगी डिपार्टमेंट में ग्रेजुएशन लेवल पर होगी तो वहाँ पर मिनिमम आपकी 20 या 21 रहती है, 10th या 12th पर होती है तो 18 रहती है, इसलिए मिनिमम यहाँ पर 18 रखी गई है। 18 ईयर के अगर आप हैं, क्योंकि 10th लेवल पर यहाँ पर मांग रहे हैं तो 18 आई थिंक यहाँ पर रखी गई है। एंड इसमें आपको अपर एज लिमिट जो भी पोस्ट यानी 40 ईयर यहाँ पर बताई गई है। न्यूनतम आयु आपकी 1 जुलाई 2023 को 18 होनी चाहिए एंड मैक्सिमम 40 ईयर यहाँ पर रखी गई है pet 2023 के लिए। 18 से लेकर 40 ईयर तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। रिजर्व कैटेगरीज के कैंडिडेट को रिलैक्सेशन मिल जाएगा।
अब इसमें आपका एग्जामिनेशन होता है, ठीक है, रिटन एग्जामिनेशन होगा, ये एक शिफ्ट या दो शिफ्ट, इससे ज़्यादा शिफ्ट में हो सकता है, लेकिन एग्जामिनेशन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपका कब होगा, डेट वगैरह जो भी सब कुछ आपको बाद में वेबसाइट पर अपडेट किया जाएगा। सो अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं अपडेट रहिएगा, ठीक है। स्कोर की वैधता तो हमने देख ही लिया, वन ईयर के लिए वैलिड होता है ये स्कोर, एक साल तक जब तक आपकी भर्ती आती रहेंगी ग्रुप सी की, आप हर ग्रुप सी पोस्ट के लिए एलिजिबल रहेंगे। एंड अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण अनुदेश यहाँ पर बताए गए, निर्णय लेने वगैरह कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पर क्लियर किए गए हैं, सो वो आप देख लीजिएगा अगर आवेदन कर रहे हैं तो। ओके, सो सभी कैंडिडेट इसको जरूर से अप्लाई करें, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन है, वरना अगर आप ये नहीं कर पाए तो एक साल के लिए, अगले जो एक साल रहेगा उसके लिए आप एलिजिबल नहीं हो पाएंगे ग्रुप सी की जो भी पोस्ट आएंगी। तो जरूर फॉर्म फिल कीजिएगा। एंड इसका सिलेबस क्या रहेगा, मैं अपने second channel get more info YouTube channel है जिस पर मैं syllabus, exam pattern, courses information देती हूँ एंड स्कॉलरशिप के बारे में भी जानकारी देती हूँ, तो उस चैनल पर मैं सिलेबस अपलोड कर दूंगी। एंड आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, हेल्पफुल रहा हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.